जैहिन दोस्तों चलिए उस तो बात करते हैं इसे एक और कोशन के बारे में इस कोशन में एक्जामने ने क्या का है त्री केंडिड़ेट ए बी एंड सी कॉंटेस्टिड एन इलेक्शन एक एलेक्शन में तीन केंडिड़ेट ने फाइट किया आउट ओफ दीज टोटल वोट वोट्स ओन वोटर लिस्ट वैंटिफ़ परसेंट दिड नॉट वोट यानि कि पच्छिस परसेंट लोगों ने जो वोटर लिस्ट में थे वो वोट ही निरिया जो 6.66% जो पोल्ड वोट पर यह हैं वो इन्वैलिड होगी C got 2450 वैलिड वोट वीच वर 40% more than that of B यानि C को जो वैलिड वोट मिली है वो कितनी है 2450 है बट जो यह वोट है वो B से कितनी है 40% जादा है यानि B का अगर मैं 140% निकाल दूँगा तो वो बराबर C की वैलिड वोट यानि कि मैं यहां से B की वैलिड वी निकाल सकता हूं वैलिड वोट इफ एग वोट ओनली 40% ऑफ टोटल वोट वोट मिली है तो विनर को नहीं विनर तो वही होगा जिसको ज्यादा वोट मिली होगे चली देखते हैं मैंने माना कि टोटल जो वोटर है वो मेरे पास में 100 है अगर मेरे पास टोटल वोटर मेरे पाँ 100 है तो 25% ने वोट निया तो दिया कितना वोट ने कि 75 ने अब वो 75 में से क्या कह रहा है कि इन्वैलीड होगी कितनी इन्वैलीड होगी 66 स्वरी 6.66 मैं इसको खोली लिखता हूँ 10,000 तो 25 35 और 2500 यानि कि यह कितना हो जागा मेरे पास में 9 9 9 और डिवाइड बाय मैं मैं इसे करूँगा आपका 200 इसे कि काट ले मैंने यह 2 हो हो जाएगा, नहीं कि 3 यहको9 तो यह से 4 पर जाएगा तो यह ऐट 00 हो जाएगा आपका 1 99 हो जाएगा पिर 0 जाएगा तो यह 9 पर जाएगा तो यह कितना हो एट-recht- willing यह利iliड हो यानि 2-9 जो- four-point-9 वोट आइं वो ताइं आ कि अगर तोतल वेलिड देख दिया रख्य कि अगर सी की टोटल वैलिड वोटत देखो तो फाइफ जीरो इंटू में हंड़र बाय में अगर मैं वन फोर्टी करूंगा तो मेरे पास बीकी वैल्यू आजाएगी इससे मैं इसको काटा तो यह दो सत्ते चोदा और दो पचास तो इसको काट गए साथ एकिस साथ एकिस और साथ पंचे पैंतिस तो यह कितना पांच पच् आज उसके बाद एक्सामनर ने कहा है कि ए गुट्वट ओनली 40 पर्सेंट ऑफ दा टोटल वोट यानि एको जो वोट मिली है वो टोटल वोट का 40 पर्सेंट मिला है यानि कि इसको अगर 40 वोट मिली है इसको टोटल वोट 40 मिली है बढ़ हार जी तो मेरी 17 पर होगा तो सत्त सब्सक्राइब कर दोनों को जो सम है इन दोनों को जोड़ेंगे तो यह मेरे पास में जीरो जीरो साथ जाथ आचार बारह और एक इतना चार यानि यह तो मेरे पास 40 200 है फीससे उन्बर को आप इससेडा मेल्टिप्लाई कर दीए को 56 डवल जीरो यानि एको जो वोट मिलिया वो च्छपन सो मिली है वीको 1750 मिली है और C को जो मिली है 2450 मिली है यानि कि A जो है वो winning candidate हो क्योंकि सबसे ज़्यदा vote इसी को मिली है एक बार फिर देखते हैं examiner ने क्या कहा एक बार समझते हैं फिर दुबार से एक लेक्षन हुआ उसमें 100 थे उसमें 25 परसंट ने वोट ही नहीं दिया तो 75 ने वोट दिया फिर कह रहा है उसमें से जो वोट डली है उसमें से 6.6 परसंट जो है इन्वैलिड हो गया तो उसको सोल किया तो वह 5 वोट आया यानि 4.9 को मैं लिख सकता हूं 5 तो टोटल जो व परसंट मिला है टोटल वोट का यह कितनी हैं इसका 40 परसंट अगर इसके पास है तो सत्र में से 40 तो इसको मिली 30 किसके पास होगी बी और सी के पास में बट मैंने बी और सी का सम निकाला तो 4200 यह 30 को 4200 बणाने के लिए कि से मल्टिक्प्लाइ करना पड़ नपड़ेगा 140 जिससे से multiply गया उससे से A को multiply गया तो A का हम A की votes आगी, B की votes आगी, C की vote आगी और A की vote जादर थी, यानि कि A जो होगा वो winner होगा, एक बार ये देख लेते हैं कि B का कैसे आया, एक्जामने ने कहा था B जो है, B का अगर मैं 140% निकालूं, यानि 140 बाइ मैं 100 करूं, तो वो बराबर किसके उन्राची है, आपका 2, 4, 5, 0 के बराबंचे, यानि कि अगर मैं इसको सबको यहां बेज दूँगा, तो 2, 4, 5, 0 into मैं 100, बाइ मैं 140, ये मैंने solve कर गए, यहां बताया था, यानि कि option जो A होगा, वो इस question का correct होगा, I hope आप सभी को question समझ में आगा, जै हिंद, जै भारत.